नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्कू न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं VDO भर्ती 2018 के संबंध में। सीधा मुद्दे पे आता हूं। भैया, मुद्दा ये है कि इस भर्ती की जो पिछली सुनवाई हुई थी, उस सुनवाई में जो आयोग के वकील हैं उनको जो भी डॉक्यूमेंट जमा करना है वो 8 तारीख तक जमा कर दें, मतलब आज तक जमा कर दें। ये जज साहब ने आयोग के वकीलों को बोला था, ठीक है। तो जो भी डॉक्यूमेंट उनको आज जमा करना है आयोग के वकीलों को, वो जमा कर दें और 15 नवंबर के बाद किसी भी पक्ष को कोई भी समय नहीं दिया जाएगा। तो जज साहब के इस बात का हम फैसला इस मतलब ये निकाल सकते हैं कि भैया 15 तारीख को आपका फैसला आने की पूरी पूरी उम्मीद है, क्योंकि जो भी डॉक्यूमेंट जमा करने थे आयोग को वो आज आयोग ने जमा कर दिए होंगे, क्योंकि जमा करने की आज लास्ट डेट थी, ठीक है। और जज साहब ने साफ साफ बोल दिया था कि 15 नवंबर के बाद किसी भी पक्ष को और समय नहीं मिलेगा। तो इस बात का अर्थ यही लगा सकते हैं कि भाई 15 नवंबर की जो डेट है वो VDO 2018 वाले छात्रों के लिए 15 नवंबर की डेट है, वो फैसले का दिन हो सकता है, ठीक है। फिलहाल जानकारी ये है, जितना भी अभी तक केस आगे बढ़ रहा है उस पूरी केस की स्थिति को देखते हुए हम ये कह सकते हैं कि भाई 15 नवंबर को इस भर्ती का कोर्ट का फाइनल ऑर्डर आ सकता है, ठीक है। और भाई जज साहब ने बोला है कि भाई आपको आगे किसी पक्ष को समय नहीं मिलेगा, तो इसका मतलब समय नहीं मिलने वाला। जब समय नहीं मिलेगा, अब फिर समय दिया भी क्यों जाए, जब पूरे डॉक्यूमेंट जमा हो चुके हैं, एसआईटी जांच की रिपोर्ट की जो कॉपी है वो जमा हो चुकी है, जब किसी डॉक्यूमेंट की और आवश्यकता नहीं है, सारे कागज़ कोर्ट में जमा हो चुके हैं, तो फिर आगे इसमें तारीख किसी पक्ष को क्यों मिले, ठीक है, मिलनी भी नहीं चाहिए, ठीक है। बहुत समय हो गया इस भर्ती को कोर्ट में खिंचते खिंचते, अब इस भर्ती का जो है कोर्ट का ऑर्डर आ जाना चाहिए। और 15 नवंबर का दिन जो है VDO 2018 वाले छात्रों के लिए खुशी का दिन हो सकता है। और बाकी इंतजार करते हैं, 15 नवंबर का दिन आते ही जो भी जानकारी मिलेगी आपको बता दी जाएगी, ठीक है दोस्तों। और 15 नवंबर का दिन आप सभी के लिए खुशियां लेकर आए, आपकी 3 साल की मेहनत का रंग लेकर आए, मैं ऐसी कामना करता हूं, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत। और कोई भी जानकारी मुझे आगे मिलती है तो आपको सबसे पहले मेरे चैनल पर दे दी जाएगी।